तो देखो क्या होता है आपका जो रिलेटिव जो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, कोई भी कंपाउंड कितनी लाइट को एब्जॉर्ब करेगा वो डिपेंड करता है एप्सिलॉन पर, ठीक है। और जिसकी एप्सिलॉन वैल्यू क्या होती है, हाई होती है, वो क्या करता है, ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक। यदि हम फोटोकेमिकल टर्म्स में सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म को शो करें तो this is trans compound and this one is ground state of this trans compound, ठीक है। जब इसको क्या मिला, हमने लाइट डाला तो ये कहाँ से गया, यहाँ से एक्साइटेड एस वन पे गया। अब देखो ये यहाँ से किस में आ रहा है आपका ट्रांस, क्योंकि सिस में कन्वर्ट हो रहा है, तो फाइनली क्या होगा, जो एक्साइटेड यहाँ ट्रांस है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है आपका, यहाँ देखो सिस में कन्वर्ट हो रहा है। या तो क्या हो सकता है ट्रांस एक्साइटेड होके ऊपर गया, एस वन पे गया और वहीं से क्या हो गया, वापस लौट के एस जीरो पर आ गया, ग्राउंड स्टेट पर आ गया। लेकिन यदि हम आइसोमेरिज्म की बात करें तो ये जब यहाँ पर एक्साइटेड होके सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट पे गया तो वहाँ से किसमें आपका कन्वर्ट हो रहा है, या आपका सिस की ग्राउंड स्टेट में लौट रहा है। सेम ऐसा ही क्या होगा आपका जो सिस कंपाउंड है वो अभी कौन से स्टेट में है आपका S zero. We have a mixture of cis and trans compound, इसलिए हम दोनों स्टेट दिखा रहे हैं कि हमारे पास ट्रांस होता तो ये ऊपर जाता और यहाँ सिस में कन्वर्ट होता। इसी तरीके से जो सिस कंपाउंड होता वो क्या होता आपका एक्साइटेड होकर हायर एक्साइटेड स्टेट पे जाता और फिर यदि उसको चेंज होना है तो किसमें कन्वर्ट होता, इस तरीके से ग्राउंड में स्टेट ऑफ ट्रांस में जाता, ठीक। तो यदि हम इस तरीके का देखें तो हमें क्या लग रहा है, एक स्टेट ऐसी आ रही है यहाँ जहाँ क्रॉस हो रहा है वो दोनों को क्रॉस कर रहा है। It means एक ऐसी स्टेट आती होगी जो क्या होता होगा, जब ट्रांस सिस में कन्वर्ट हो रहा है या सिस ट्रांस में कन्वर्ट हो रहा है तो दोनों के लिए क्या होती है आपकी कॉमन स्टेट आती है। समझ में आ रहा है? ये है आपका ट्रांस का सिस में कन्वर्ट होना और ये है सिस का ट्रांस में। It means हमारे पास सिस और ट्रांस स्टिलबिन दोनों का मिक्सचर है, तो कैसे ट्रांस सिस में जाता होगा और किस तरीके से सिस किसमें कन्वर्ट होता है, ट्रांस कंपाउंड में कन्वर्ट होता है, वो हम यहाँ पर को देख रहे हैं। तो जो हमारा ये एक छोटा सा लेआउट है एनर्जी का, उससे हमें एक लग रहा है कि बीच में एक ऐसी स्टेट आ रही है जहाँ पर को कि सिस ट्रांस और ट्रांस का सिस में कन्वर्जन जब हो रहा है उसमें क्या होती है आपकी कॉमन होती है, ठीक है। तो देखो जो ये कंपाउंड है आपका, ये सिस स्टिलबिन दिख रहा है, दिख रहा है पी एच पी एच मैंने एक साथ दिखा रखा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हमने ये दिखा रखा, और ये क्या था आपका डबल बॉन्ड जिसमें कि हमने क्या कर रखा, रेडिकल के फॉर्म में ये लूप्स दिखा रखे हैं, ठीक। ये कौन सा कंपाउंड दिख रहा है आपको, ट्रांस स्टिलबिन दिख रहा है, ये पी एच पी एच दोनों अपोजिट हैं, हाइड्रोजन हाइड्रोजन अपोजिट हैं, और ये है आपका डबल बॉन्ड किसका, ट्रांस का, तो ट्रांस का, और ये किसका आपका सिस का। तो जो स्टडी कहती है वो ऐसा कहती है कि बीच में एक ऐसी स्टेट आती है जो कि हम अभी बात कर रहे थे कि जहाँ पर कट हो रहा था, क्रॉस हो रहा था दोनों इधर से उधर, तो एक ऐसी स्टेट आती है जो कि क्या होती है, कॉमन इंटरमीडिएट होता है when cis trans converted into trans and trans converted into cis. तो ये कैसी आती है, कॉमन इंटर, इंटरमीडिएट स्टेट है दोनों ही कन्वर्जन में। और इस केस में क्या होता है आपका, देखो जो ये लोब्स हैं, कौन से जो पी ऑर्बिटल हैं, One this one and another this one, these two p orbitals are 90 degree to each other. कैसे हैं आपके? परपेंडिकुलर होते हैं, एक ये और जो दूसरा लोब है, तो बीच में एक ऐसी स्टेट आती है जहाँ पर क्योंकि ये लोब्स क्या होते हैं आपके परपेंडिकुलर होते हैं। एंड फाइनली क्या होता है आपका जो ये स्टेट है वो किसमें भी कन्वर्ट हो सकता है आपका, सिस में भी कन्वर्ट हो सकता है, और ये कौन से स्टेट में भी जा सकता है आपका, ट्रांस में भी जा सकता है। ठीक, अब क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों हुआ कि फोटो, फोटोकेमिकली हमने कहा कि सिस की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, तो उसका हमें आंसर यहीं पर मिल गया था। हमने क्या कहा था देखो कि जो relative amount of light absorbed होती है वो किस पे डिपेंड करती है, एप्सिलॉन। सीधे साधे ये समझो कि लाइट वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा जिसके लिए एप्सिलॉन ज़्यादा होगा। ठीक है, अब दोनों को यदि हम कंपेयर करें तो हमें क्या लग रहा है आपका, देखो इसके लिए एप्सिलॉन किसके लिए ज़्यादा है आपका, ट्रांस के लिए एप्सिलॉन की वैल्यू ज़्यादा है। It means mixture था हमारे पास, क्या भी था उसमें, सिस भी था हमारे पास, उसमें क्या भी था आपका, ट्रांस भी था। ठीक, लाइट कौन ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, trans, because it has higher molar excitation coefficient. ठीक है, इसका मोलर एक्साइटेशन कोफिशिएंट हाई है एज कंपेयर टू सिस, तो ये लाइट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा। अब, अब ये सोचो कि देखो दो मॉलिक्यूल है, एक लाइट फिलहाल समझने के लिए मैं मा-, कह दे रही हूँ कि कर ही नहीं रहा या बहुत ही कम लाइट एब्जॉर्ब कर रहा, तो यदि ये कर ही नहीं रहा या बहुत ही कम एब्जॉर्ब कर रहा तो ट्रांस सिस में कन्वर्ट नहीं होगा। क्यों? कन्वर्ट तभी तो होगा जब वो क्या करेगा, लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, लेकिन सिस तो क्या कर रहा है, लाइट को एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है, समझ में आ रहा? तो सिस ट्रांस में कन्वर्ट नहीं होगा, लेकिन कौन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ट्रांस, because इसका क्या है, मोलर एक्साइटेशन कोफिशिएंट हाई है, तो ये ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, तो ये किसमें कन्वर्ट होगा आपका, सिस में, लेकिन ये किसमें, ट्रांस में नहीं के बराबर होगा या कम होगा। तो it means mixture में फाइनली हमें क्या मिलेगा, ट्रांस तो सिस में कन्वर्ट होता रहेगा, ट्रांस किसमें कन्वर्ट होगा आपका, सिस में, लेकिन सिस किसमें कन्वर्ट नहीं होगा आपका, ट्रांस में। तो फाइनली जो मिक्सचर मिलेगा उसमें क्या होगा, ट्रांस तो खत्म होता रहेगा, लेकिन सिस क्या रहेगा आपका, बना हुआ रहेगा, या सिस क्या होगा, बहुत ही कम किसमें कन्वर्ट होगा आपका, ट्रांस में कन्वर्ट होगा। इसलिए जब हम क्या करते हैं, स्टिलबिन को इरेडिएट करते हैं, किसमें, फोटोलिसिस इसका करते हैं, तो हमें जो मिलता है वो 93% मिलता है सिस फॉर्म और 7% कौन सा मिलता है आपका, ट्रांसफॉर्म। तो ये हमें पता होना चाहिए, stilbene thermodynamically trans form is more stable, क्यों, स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से, but photochemically cis form is more stable as compare to trans form. इसका क्या कारण है, It is due to the high molar excitation coefficient for trans form. It means high molar ये एक्साइटेशन कोफिशिएंट का मतलब हुआ लाइट एब्जॉर्व करने की पावर, ठीक है। जो लाइट एब्जॉर्व कौन ज़्यादा करेगा, जो ज़्यादा करेगा उसकी PhotoCHEMISTRY ज़्यादा होगी। It means वो ज़्यादा कन्वर्ट होगा किसमें, सिस में कन्वर्ट होगा। तो ट्रांस का क्योंकि हाई है तो ये ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, ज़्यादा एनर्जी लेगा, तो it means ये किसमें कन्वर्ट होगा आपका, सिस में कन्वर्ट होगा, ठीक। लेकिन सिस वाले के क्योंकि मोलर एक्साइटेशन कोफिशिएंट लो है तो लाइट एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा। जब लाइट ही एब्जॉर्ब नहीं कर रहा तो ट्रांस में कन्वर्ट होने की चांसेस क्या हो जाएँगी, कम हो जाएँगी। इसलिए फोटोकेमिकली ये ज़्यादा स्टेबल है, लेकिन थर्मोडाइनेमिकली सिस फॉर्म क्या होती है, आ, कम स्टेबल होती है थर्मोडाइनेमिकली, ठीक है। अब ये कुछ एग्जाम्पल है, जैसे देखो ये भी ट्रांसफॉर्म है, एच न्यू लिखा है तो सीधे साधे क्या कर दोगे, इसका क्या बना लोगे, सिस बना दोगे। सेकंड एग्जाम्पल सेम है, ये है आपका, और इसका भी क्या है आपका, ये ट्रांसफॉर्म है और एच न्यू लिखा है तो क्या बना लोगे इसका, सिस फॉर्म। तो ये किसका एग्जाम्पल है फिर आपका, सिंपल सिस डायरेक्ट रेडिएट कर रहे हैं जब हम किसको, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म की बात कर रहे हैं तो वो ये है, ठीक है। Second one is sensitized cis trans isomerism. It means ये किसकी प्रेजेंस में होगी, किसी ना किसी सेंसिटाइजर की प्रेजेंस में होगी, ठीक है। सेंसिटाइजर हम पहले पढ़ चुके हैं, जब स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था कि वो क्या करते हैं आपका एनर्जी एब्जॉर्ब करके जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है उनके ट्रिपलेट, उनको ट्रिपलेट स्टेट में कन्वर्ट करते हैं। वो कहाँ पर यूज़ होते हैं, जहाँ पर को कि क्या होता है आपका, आ, जो कंपाउंड है उनकी इटसेल्फ सिंगलेट और ट्रिपलेट एनर्जी का गैप बहुत ज़्यादा होता है, तो वो क्या होता है आपका डायरेक्ट खुद क्या होता है आपका ट्रिपलेट में कन्वर्ट नहीं हो पाते, तो वहाँ पर हम क्या डालते हैं आपका सेंसिटाइजर डालते हैं और ऐसी रिएक्शन कहलाती है, सेंसिटाइज्ड रिएक्शन कहलाती हैं। तो second one is sensitized cis trans isomerism.